नमस्कार दोस्तों, राधे राधे। कैसे हैं आप सभी? आशा करती हूँ आप लोग ठीक होंगे, खुश होंगे, स्वस्थ होंगे। तो आज मैं लेके आई हूँ आपके लिए कुछ अलग। और बहुत सारी मेरी जो बहनें हैं, दीदी हैं, उनकी समस्या होती है कि साड़ी नहीं बंधती, साड़ी की प्लेटें नहीं बंधती, कैसे करें कैसे करें समझ नहीं आता। वैसे तो मैंने आप लोगों के साथ पहले भी कई बार ये चीज़ शेयर की है, तो मैं पर उसके बाद भी कई बार ये हुआ कि समझ में नहीं आया, तो मैं कहा चलिए आज मैं आपके लिए एक जो स्पेशल वीडियो है वो बना देती हूँ। तो ये साड़ी है सुनीता की, सुनीता की साड़ी है ये। तो यहाँ इसमें मुझे प्लेटें डालनी है क्योंकि सुनीता को भी साड़ी बांधनी नहीं आती। आपको सबसे पहले क्या करना है कि ब्लाउज निकाल देना है इसमें से। अगर ब्लाउज अटैच है साड़ी में तो ब्लाउज आप कटिंग करा लें जितने में कपड़ा मतलब बनती हो। उसके बाद जो लास्ट वाला सिरा है आप उसको अपनी कमर पे हल्का सा लूज छोड़ के लपेटें। वो निशान देखिए जहाँ से आपकी पहली प्लेट बननी शुरू होगी, तो वहाँ पे आपको क्या करना है कि निशान लगा लेना है एक, जहाँ से आपकी पहली प्लेट बननी शुरू होगी। उसके बाद क्या करना है, आप दूसरी साइड जाइए, जो पल्ले वाली साइड है वहाँ आप ये देखिए कि आपको पल्ला कितना छोड़ना है। एक चीज़ मैं और यहाँ पे बता दूं, अगर आप फ्री पल्ला ले रहे हैं तो थोड़ा सा छोटा पल्ला भी आपको चल जाएगा, मतलब अगर लंबाई थोड़ी सी कम है पल्ले की तो भी वो चल जाएगी फ्री पल्ले में। लेकिन अगर आप प्लेटें डाल के पल्ला बना रहे हैं, यानी कि पिनअप करके ऊपर पूरी साड़ी का जो पल्ला है वो बना रहे हैं, तो उसमें आपको थोड़ा सा बड़ा पल्लू चाहिएगा, क्योंकि जो सारी साड़ी है वो ऊपर कंधे पे इकट्ठी हो जाती है, उसके बाद पल्लू जो है वो छोटा पड़ जाता है। तो देखिए यहाँ पे भी मैंने जितना पल्लू मुझे छोड़ना है उतना मैंने छोड़ के यहाँ पे उसका निशान लगा लिया है। यानी कि जितने सिरे में हमारी प्लेटें बनेंगी, बल बनेंगे, हम लोग बल बोलते हैं उनको, उतने सिरे का मैंने निशान लगा लिया है। अब आपको क्या करना है कि जिस निशान पे हमने कमर वाली साइड मतलब जहाँ पे निशान लगाया है वहाँ आपको इस तरीके से करके देख, आप देख रहे होंगे कि फिंगर पे मैं कैसे लपेट रही हूँ, तो इसी तरीके से करके आपको जो साड़ी की प्लेटें हैं वो बनानी है। एक बार इस साइड करेंगे, एक बार इस साइड करेंगे तो पूरे इक्वली प्लेट बनती हैं। या फिर आप ये कर सकते हैं कि आप तीन तीन चार चार इंच पे निशान लगा के भी आप प्लेटें रेडी कर सकते हैं। मुझे ऐसे ज़्यादा इजी लगता है क्योंकि आ, मतलब हम लोग बांधते हैं तो इस तरीके से प्लेटें बनाते हैं तो मेरे लिए वो ज़्यादा इजी हो जाता है। इसके बाद देखिए प्लेटें हमने बना ली है, जहाँ से निशान था वहाँ तक थोड़ा सा ऊपर नीचे हो जाए निशान के कोई दिक्कत नहीं है, थोड़ा सा एक्स्ट्रा भी छूट जाए तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, वो पल्ले में या कमर वाली साइड एडजस्ट हो जाता है। उसके बाद आप जो ऑल पिन आती हैं, जो पिन आती हैं, सेफ्टी पिन हो या कोई भी पिन हो, उनसे आप इन प्लेटों को एकदम से सिक्योर कर लीजिए ताकि वो बार बार ना छूटें। और ऊपर की साइड आपके इक्वल होंगे ये बल प्लेटें जो है वो बिल्कुल मतलब एक साइड से होगी तो दूसरी साइड से भी आप उन्हें इक्वली मिला के वहां पे भी पिन अप कर लीजिए, जिससे कि जब आप इनको सिलाई लगाएं तो ये हिले ना, ऊपर नीचे ना हो और आपकी सिलाई जो है वो बिल्कुल स्मूथली लग जाए। तो ऊपर की साइड जो प्लेटें हैं वो मैंने बहुत अच्छे से एक साथ सेट कर ली है।
मुझे कम प्रॉब्लम इसलिए हो रही है क्योंकि मैं प्लेटें बनाती रहती हूँ, मतलब बल जो है साड़ी मैं पहनती हूँ तो मुझे आती है, इसलिए शायद आपको थोड़ा सा एक्स्ट्रा टाइम लगेगा। उसके बाद ऊपर वाली साइड को थोड़ा सा झटक के नीचे की साइड से प्लेटें जो है उनको सेट करने की कोशिश करेंगे, जिससे कि नीचे और ऊपर की दोनों प्लेटें इक्वली मतलब सेट हो जाए। तो यहाँ पे जो ऊपर वाली साइड है, मतलब जहाँ पे हम प्लेटें अंदर पेटीकोट में इंसर्ट करते हैं, वहाँ पे आपको कम से कम दो या तीन इंच की सिलाई लगानी है नीचे की साइड, ऊपर से लेके नीचे की साइड, जिससे कि जो प्लेटें है वो वहां से दबी रहे और नीचे की साइड आगे वो फैले ना या खुले ना। तो देखिए प्लेटें हमारी इस तरीके से करके हम झटक के थोड़ा सा सेट कर लेंगे। लास्ट में ही करनी है वैसे तो, लेकिन यहाँ पे थोड़ा सा ये हो जाता है कि अगर कोई प्लेट ऊपर नीचे है तो उसका पता आपको लग जाएगा। तो देखिए मेरी प्लेटें हो गई हैं सेट। अब मैं जो हूँ लगाऊंगी सिलाई। आप चाहें तो हाथ वाली मशीन से भी सिलाई लगा सकते हैं, मोटर वाली है या फिर मतलब जो सुई होती है हाथ की उससे भी आप इसको लगा सकते हैं। ये परमानेंट हो जाएगा, या फिर आप टेम्परेरी करना चाहते हैं तो जो सेफ्टी पिन है आप उन्हें लगा के काम चला सकती हैं। तो लीजिए यहाँ पे मैंने मशीन रख ली है और सेम कलर का धागा मैं ले रही हूँ। वैसे तो देखिए नज़र नहीं आएगा क्योंकि अंदर चली जाती है, जो जिस पार्ट में हम सिलाई लगा देते हैं वो हमारी अंदर टक हो जाती है, इंसर्ट हो जाती है पेटीकोट के अंदर, तो इतनी नहीं नजर आती। अब देखिए हमने जहाँ पे सिलाई लगानी है, मतलब जहाँ पे हमारी प्लेट है उससे थोड़ा सा एक इंच पीछे की साइड से हम सिलाई लेना शुरू करेंगे। बिल्कुल प्लेटों के ऊपर से नहीं लेंगे, थोड़ा सा पीछे से दबाना शुरू करेंगे जिससे कि जो सिलाई है वो ना खुले। तो देखिए यहाँ पे मैं जो है ऊपर की साइड जो प्लेटें हैं वहां पे मैं सबसे पहले सिलाई लगा के उनको दबा लूंगी। थोड़ा सा सिलाई को प्लेटों से आगे भी निकाल लें, थोड़ी सी एक्स्ट्रा प्लेटों के आगे वाली साइड और थोड़ी सी सिलाई प्लेटों के पीछे वाली साइड जरूर लगाएं, जिससे कि प्लेटों की जो सिलाई है वो ना खुले। देखिए मैं बता रही थी कि थोड़ा सा नीचे की साइड, तो प्लेटों को सेट करने के बाद आपको एक या दो इंच या मैक्सिमम तीन इंच की सिलाई नीचे की साइड लगानी है, जिससे कि प्लेटें जो है वो आगे सामने की साइड से भी बिल्कुल एकदम से इक्वली लगे, आगे पीछे ना हो वो। तो लीजिए देखिए कितना सिंपली हमने ये प्लेटें जो है अपनी सेट कर ली हैं। और अगर आप लोगों को चाहिए तो मैं जो कंधे वाली जो पल्ला होता है, पल्लू होता है, उसकी प्लेटें भी डालनी मैं आपको सिखा सकती हूँ। अगर आप चाहते हैं तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं, या इसके अलावा आप कोई और इजी टिप्स चाहते हैं तो वो भी मुझे बताएं। मैं पूरी कोशिश करूँगी आप लोगों के साथ शेयर करने की। तो इस तरीके से अगर आप साड़ी रेडी करते हैं तो आपको साड़ी पहनने में दो मिनट से भी कम का टाइम लगेगा। यानी कि जिन लेडीज को भी साड़ी पहननी नहीं आती वो भी फटाफट मिनटों में, दो मिनट में तैयार होकर खड़ी हो जाएंगी। इतना इजी इसको बनाना भी इतना ही इजी है और इसको पहनना तो उससे भी ज़्यादा इजी हो जाएगा।
फ्री पल्लू है तो बिल्कुल ही एक मिनट आपको लगेगी, करना कुछ नहीं है, पेटीकोट डालिए, उसके ऊपर चारों तरफ लपेटिए और प्लेटें डाल के अंदर सीधू पर सीधा पल्लू आपके कंधे पे। तो देखिए कितना आराम से हमारा जो काम है हो जाता है। उसके बाद जो नीचे वाली साइड आती है, यानी कि जो अंदर वाली साइड है, कमर वाली साइड है, वहां का भी मैं पल्लू जो है किनारी फोल्ड कर दूंगी। आपको पीको आती है करनी है, आप हाथ से वही तुरपाई कर सकते हैं, मैं इसी से ही कर देती हूँ, तो वो मुझे ज़्यादा अच्छा लगता है तुरपाई से। ये पक्की सिलाई लग जाती है, तुरपाई खुलने का चांसेज रहता है। तो देखिए यहाँ पे अब मैं इसकी जो पल्लू है वो भी मैं सेट कर दूंगी बिल्कुल। और ये सुनीता की साड़ी बिल्कुल रेडी हो गई है। अब तक मैंने उसे जितनी भी साड़ियाँ दी हैं सुनीता को, वो सारी की सारी मैंने उसे इसी तरीके से बांध के मतलब तैयार करके दी हैं, जिससे कि वो बहुत ही ईजीली पहन लेती है, जबकि सुनीता को साड़ी डालनी नहीं आती। तो वो पहनती भी इसी कंडीशन पे है, साड़ी इसी कंडीशन पे वो लेती है कि दीदी आप मुझे तैयार करके दे देंगी तो दीजिएगा, नहीं तो मेरे से पहननी नहीं आती। और सही में बताऊं, मैं खुद अपनी कई साड़ियों को, जैसे कई हैवी साड़ी मेरी हो जाती हैं या कुछ कई बार फिसलने वाली जो साड़ियाँ होती हैं, उनकी जो प्लेटें हैं वो बनानी बड़ी मुश्किल हो जाती है। तो उस तरह की जो मेरी साड़ियाँ हैं उनकी भी प्लेटें मैंने इसी तरीके से फिक्स की हुई है बिल्कुल, उनको फिर पहनने में मुझे दिक्कत नहीं होती। नहीं तो जो स्लिपी सा कपड़ा होता है, बहुत ही सिल्की सा होता है, कई बार होता है, तो उनकी प्लेटें बनाने में अच्छे खासों को दिक्कत आ जाती है, जो कि मतलब रोज डालते हैं उनको भी। तो लीजिए देखिए हमारी साड़ी हो गई है रेडी। अब मैं आपको दिखाती हूँ कि आप इसकी प्लेटें वगैरह कैसे सेट करेंगे। तो यहाँ पे देखिए जो सबसे पहले तो जितने भी एक्स्ट्रा धागे निकले हुए हैं कुछ, वो सारे काट दीजिए फिनिशिंग के लिए। अब देखिए जो प्लेटें हैं उनको हम करेंगे सेट। ये नीचे वाली साइड है और ये दूसरी साइड है ऊपर की साइड। तो देखिए प्लेटें हमारी बिल्कुल सेट हो रखी हैं। और इस तरीके से ऐसा होता है कई बार कि भाई तय नहीं अच्छी तरह हो पा रही है, तो वो भी मैं आपको दिखाऊंगी कि आप तय किस तरीके से कर सकते हैं इस तरह की साड़ियों की। तो देखिए प्लेटें हमारी नीचे से बिल्कुल इक्वली हैं, ऊपर नीचे कोई प्लेट नहीं है हमारी। और पहनने के बाद भी किसी को पता भी नहीं लगेगा कि आपने जो साड़ी है वो फिक्स की हुई है। तो देखिए यहाँ पे इस तरीके से हम अपनी प्लेटें जो है वो सेट कर लेंगे और जो साड़ी है उस इसी तरीके से हम प्लेटों के ऊपर ला के साड़ी को भी फोल्ड करेंगे ताकि वो अच्छी तरीके से तय हो जाए। तो देखिए हमारी प्लेटें हो गई हैं सेट। जब पहनेंगे तो ये और अच्छे से सेट हो जाएंगी। फिलहाल मैं इनको ऐसे ही करके देख रही हूँ क्योंकि जब पहनते हैं तो देखिए दोबारा इनको सही करना ही पड़ता है। लेकिन ये साड़ी है कि आप बिना किसी मदद के भी आराम से पहन सकते हैं। और देखिए ये वाला जो तरीका फिलहाल मैं कर रही हूँ, इस तरीके से भी आप प्लेटें डाल सकते हैं, बहुत ईजीली डल जाती हैं। मुझे वो ज़्यादा ईजी लगता है क्योंकि हम डालते रहते हैं साड़ी, तो इसलिए वो जल्दी बन जाती है। तो जी लीजिए, आज मैंने आपकी मिनटों की जो टेंशन है, मतलब घंटों की, कई बार तो सच में घंटे ही लग जाते हैं, किसी का वेट करना पड़ता है, तो वो काम जो है मैंने आपका मिनटों में कर दिया है। हो गई है हमारी साड़ी रेडी टू वियर। आप जब चाहें आराम से इसको पहन सकती हैं उठा के और फिर इसको ऐसे के ऐसे ही रख सकती है। तो जी देखिए साड़ी वगैरह कर दी है मैंने तैयार। उसके बाद मैंने खाना वगैरह बनाया था, फिर मैं अपने बच्चों को लेके आई हूँ, सबने खाना वगैरह भी खाया। उसके बाद बारी रह जाती है सिर्फ गुड्डू ईशू के स्कूल से आने की, तो अब मैं उनको भी लेके आ जाऊंगी।
तो जी हम सब ने खा लिया है खाना, कन्हैया भी खा के चला गया, हमने भी खा लिया, पीयू रूही भी आ गई। अब है गुड्डू ईशू के आने का टाइम, तो मैं जा रही हूँ अब उन्हें लेने के लिए। पीयू के डैडी तब तक यहीं पे ही रुकेंगे, मैं लेके आती हूँ बच्चों को दोनों को, और फिर खाना खा के जाना है उधर, कुछ काम है। पीयू के डैडी लेने आए हुए बैठे, एक घंटा हो गया। क्या काम है?
एक बेड शीट बनानी डिजाइनर, तो
तो मेरी हेल्प के बिना होना कि नहीं हुआ,
उसमें तेरी हेल्प चाहिए जरूरी।
मेरे बिना भी सरता नहीं थारा भी।
तेरे बिना सर्किट आ जाएगा।
चलो इतना बच्चों तुम कपड़े कपड़े चेंज करो, इतना मैं बब्बू को लेकर आऊँ और अपना ट्यूशन का बैग लगा लो, साढ़े तीन बजे फिर ट्यूशन भी जाना, ठीक है। चलिए जी मैं लेकर आती हूँ बच्चों को। तो जी आ गई हूँ मैं दोनों बब्बू और को लेकर, दोनों खाने लगी हैं खाना। कैसा रहा बेटो दिन आज?
अच्छा।
गुड्डू तो कई दिन में गई आज स्कूल, और ईशू भी दो तीन दिन में गई, दो दिन बाद ईशू।
मैं तीन दिन में, इशू दो दिन में।
हाँ तेरी सहेलियां तो पूछ रही होंगी, तेरी मैडम भी पूछ रही होंगी हमारी फेवरेट चिल्ड्रन कहाँ गई, स्टूडेंट। पूछा नहीं है ईशू, पूछा नहीं? ले, मतलब बताओ उन्होंने तुझे मिस नहीं करा है ना, गलत बात है। तो मैडम हमारे की मैसेज करके कहना पड़ेगा हमारी बब्बू को मिस करते, दो चट्टी करके गई थी हमारी बब्बू बेचारी, है ईशू? हाँ ईशू को दुख हो रहा, पूछा नहीं इसकी मैडम ने ना इसे। ओ ईशू को पूछा नहीं ईशू की मैडम ने। चले जी खैर मजाक की बात थी। पीयू रूही और कृष्णा चले गए हैं अपने डैडी के साथ, मैं गुड्डू और ईशू हम तीनों जाएंगे पैदल। तो ये दोनों बहनें खाना खा लें, फिर उसके बाद जाएंगे हम उधर ही। तो जी बस चलिए इस वीडियो को भी मैं यहीं पे ही रखूँगी, उधर जाकर क्या कारनामे होंगे वो मैं आपको अगली वीडियो में दिखा दूंगी, इसी में ही ऐड करूँगी तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा, फिर लंबा वीडियो देखते हुए बोरियत सी होने लग जाती होगी आपको। तो जी चलिए खैर रोकती हूँ वीडियो को यहीं पे। कैसा लगा बताइएगा ज़रूर, अच्छा लगता है तो इसे लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लें। फिर मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ। आप लोग अपना बहुत ध्यान रखिए, खुश रहिए, स्वस्थ रहिए। मिलते हैं जल्दी, तब तक के लिए bye bye,
Bye bye. Radhe Radhe.
Radhe Radhe.